Hello guys, welcome back to the new video of Pradhan Wings. दोस्तों वैसे तो ये एक व्लॉग वीडियो है, लेकिन हमारे चैनल का स्लोगन ही है व्लॉग विद नॉलेज। तो ये वीडियो जो है बीच में आती है थोड़ी सी, क्योंकि भाई ये थोड़ा सा व्लॉगी भी है और थोड़ा सा नॉलेजेबल भी है। और ऐसे वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए भाई, कोई पैसा लगता नहीं है सब्सक्राइब करने का, कुछ नहीं जाता। सब्सक्राइब कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। और आज की वीडियो एक हमारे Subscriber के कहने पर हो रही है, क्योंकि उन्होंने पूछा था कि भाई आप जो अर्निंग website बनवाते हो, बनाते हो, वो नॉर्मल website के मुकाबले महंगी क्यों होती है। अब अगर आपको समझ में नहीं आया होगा तो मैं बता दूं कि मैं इस चैनल के थ्रू बहुत सारी ऑनलाइन सर्विसेज रन कर रहा हूं। आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइए, बहुत सारी ऑनलाइन सर्विसेज देखने को मिलेगी। अब तो ऑनलाइन हमने जनसेवा केंद्र भी ओपन कर दिया है। ऑनलाइन आप जनसेवा केंद्र के जो दूर दूर जाकर के जो आप काम कराते थे वो भी सब आपको देखने को वहां पर मिल जाते हैं, जैसे licence, photo I mean photo print तो आपको नहीं दे सकते, लेकिन लाइसेंस, आधार, पेन, ये सब रिलेटेड जो भी चीजें हैं, लाइसेंस, चालान, ई चालान, रेलवे टिकट, हवाई टिकट, तत्काल टिकट, नॉर्मल टिकट, सब कुछ मिलेगा आपको। तो वो जाकर के आप देख सकते हैं। लेकिन उसमें ही एक और हमारे पास सर्विस है, वो है Online Website बनाने की। और वो Online Website बनाने की क्या है कि भाई आप तो बहुत सारी यूट्यूब पर वीडियोस मिल जाएंगी, भाई ऐसे कर दो वैसे कर दो तो website बन जाएगी, यहां से डोमेन ले लो, वहां से ऐसा कर लो, वो लोग बताते हैं। लेकिन भाई आ, केवल बताते हैं, वो प्रैक्टिकल होता है नहीं होता है वो तो आपके ऊपर डिपेंड करता है ना, आप कितना उस चीज को समझ सकते हो, नहीं समझ पा रहे हो। तो भाई ऐसा ही कुछ है। तो अगर आप किसी तरह की कंपनी, ऑर्गेनाइजेशन, स्कूल या फिर अर्निंग website बनवाना चाहते हैं, या फिर लर्निंग website बनाना चाहते हैं, या फिर एजुकेशन वाली website बनाना चाहते हैं, अगर आप इन सभी तरह की किसी भी तरह की website बनवाना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ही एक फॉर्म होगा Website Building का, उसको क्लिक करके उसमें सारी डिटेल भर दीजिए। हम आपसे कांटेक्ट करके बाकी सारी डिटेल ले लेंगे। और website बनाने के लिए क्या क्या आपको जरूरत है, कैसा आपको थीम चाहिए, कैसा आपका डोमेन चाहिए, कैसा आपको होस्टिंग चाहिए, डोमेन चाहिए या नहीं चाहिए, होस्टिंग चाहिए या नहीं चाहिए, सब कुछ आपको पता लग जाएगा। तो हमारे पहले आते हैं Subscriber के क्वेश्चन पर कि देखिए दोस्तों, अर्निंग website उनका कहना था कि क्यों महंगी होती है नॉर्मल website के थ्रू। देखिए नॉर्मल website होती है ना, उसमें एसईओ जो हम करते हैं वो नॉर्मल ही होता है, वो उतना ज्यादा ऑप्टिमाइज नहीं होता है। वो नॉर्मल होता है कि मतलब हाँ, अगर किसी ने कंपनी का नाम डाला या ऑर्गेनाइजेशन का नाम नाम डाला या कॉलेज का नाम डाला तो भाई वो वो इतना कैपेबल होता है कि नहीं भाई पहले नंबर या दूसरे तीसरे नंबर पर रैंक कर जाता है। लेकिन जो ये अर्निंग website होती है इसमें हमें बहुत ज्यादा मेहनत करनी पड़ती है एसईओ में। एसईओ में हालत खराब हो जाती है करने में। तो जो अर्निंग website होती है उसमें हमारा डबल मेहनत लग जाता है, ट्रिपल मेहनत लग जाता है, तब जाके उसको एसईओ करके हम आपको सौंपते हैं। और जो अर्निंग website है उसमें जो है सात से चौदह दिन लग जाते हैं एसईओ करके आप तक हैंडओवर करने में। और साथ साथ जिनको एकदम नहीं आता website के बारे में कुछ नहीं पता, तो हम उसको इतने इजी तरीके से बताते हैं कि आप अपने मोबाइल में बैठे बैठे या घर पे लैपटॉप में बैठे बैठे आराम से एक्सेस कर सकते हैं। उस पर भी हम एक डेडिकेटेड वीडियो बना करके रखे हैं, जो भाई बनवा लेता है उसे अलग से शेयर करते हैं कि भाई ये देख लो।
ये वीडियो देख लीजिए, आसानी से आप चलाना सीख जाएंगे। तो ऐसा ही कुछ है। तो जिनको समझ में नहीं आता है नॉर्मल थिंग, उनके लिए हमने ये सर्विस ला दी थी कि भाई आप चाहें तो अपने कंपनी, ऑफिस, ऑर्गेनाइजेशन सबका जो है website हमारे थ्रू बनवा सकते हैं। अलग अलग website के अलग अलग चार्जेस होते हैं, उसमें डोमेन का अलग होता है, होस्टिंग का अलग होता है। कुछ लोग कहते हैं कि भाई होस्टिंग क्या होता है, डोमेन क्या होता है। शॉर्ट में बताऊं तो जो डोमेन होता है वो आपकी website का नाम होता है। जैसे W W W Pradhan Wings dot com, या फिर मेरी एक website है W W W dot Bharat rail dot X Y Z. अगर इसमें देखा जाए दोस्तों तो ये जो Bharat rail dot X Y Z है यही दोस्तों डोमेन है। अगर आप इसे परचेज नहीं करेंगे तो कुछ ऐसा इसका website का नाम होगा W W dot Bharat rail dot blogspot dot com, या फिर ऐसा हो सकता है W W W dot Bharat rail dot WordPress dot com या डॉट इन, ऐसा कुछ जाएगा। इतना लंबा यूआरएल जाएगा और वो यूआरएल जो है एसईओ में नहीं आता है, बहुत जल्दी रैंक नहीं करता है। मतलब एक तरह से आप कहिए कि ये free website बन जाती है, लेकिन इसमें जो है ना तो आपका पोस्ट जो है वो रैंक करेगा, ना आप एसईओ अच्छे से कर पाओगे। इसीलिए लोग डोमेन खरीदते हैं ताकि एक अच्छा डोमेन रहे। जैसे W W W dot Bharat rail dot X Y Z है तो मतलब फटाक से पकड़ लेगा। इंडियन रेलवे डॉट कॉम है, फटाक से मतलब आ जाएगा ऊपर, रैंक कर जाएगा। तो जैसा डोमेन रहेगा उसी हिसाब से गूगल उस सर्च इंजन को, गूगल का जो सर्च इंजन है उसी हिसाब से उसे ऑप्टिमाइज करता है, उसी हिसाब से उसे रैंक करता है। अच्छा डोमेन है, महंगा डोमेन है तो उसे जल्दी रैंक कराएगा, पहले रैंक कराएगा। रेलवे के बारे में कोई सर्च करेगा तो अगर मान लीजिए इंडियन रेलवे डॉट कॉम है, डॉट कॉम आ रहा है लास्ट में, तो वो जो है रैंक बहुत जल्दी करेगा। तो डोमेन बेसिकली आपके website का नाम हो गया। और होस्टिंग दोस्तों वो हो गया कि मान लीजिए आपने Bharat rail dot X Y Z जैसे मैंने बना लिया, website बना ली, बनाने के बाद मैंने उसमें बहुत सारी वीडियोस डाली, फोटोज डाली कि लोग देखेंगे उस वीडियो को, फोटो को। तो भाई देखेंगे तो ठीक है, लेकिन कहाँ स्टोर करोगे वो फोटो वीडियो? कहीं तो आप स्टोर करोगे ना, आप अपने पास तो कहीं रखोगे तभी तो दूसरा कोई देखेगा, उसे देखेगा, डाउनलोड करेगा। तो उसके लिए हमें चाहिए होस्टिंग। अब जैसे गूगल फोटो में आप देखोगे पंद्रह जीबी का ही जो है आपको स्टोरेज मिलता है। पंद्रह जीबी के बाद आपसे परचेज करने को कहता है। तो जो पंद्रह जीबी आप फोटो स्टोर करते हो ना, वो एक तरह से आप कह लीजिए कि होस्ट कर रहे हो। उन सारे फोटोज को आपने रखा हुआ है, आप किसी को शेयर कर दो तो वो देख सकता है वो फोटो को। तो दस, दरअसल होस्टिंग का काम यही होता है। होस्टिंग में आप सारी चीजें स्टोर करते हो, आपका स्टोरेज होता है। तो अब आप website अगर बनाते हो तो डोमेन तो जरूरी है लेना, लेकिन उसके साथ साथ अगर आप होस्टिंग नहीं भी लोगे ना तब भी चल जाएगा। लेकिन वही लोग होस्टिंग नहीं ले सकते हैं जैसे ऑर्गेनाइजेशन जो चला रहे हैं, कोई छोटी मोटी ऑर्गेनाइजेशन है, स्कूल है, जहां पर जो स्टोरेज है वो ज्यादा नहीं खींचो खींचे, जैसे कि पांच जीबी दस जीबी ऐसा कुछ अगर स्टोरेज उसका रह जाता है तो फिर हम उसे जो है होस्टिंग के लिए सजेस्ट नहीं करते हैं। बट बाद में आपको जरूरत पड़े तो होस्टिंग ले लीजिए, नहीं तो का, काफी है उतना, पंद्रह जीबी का आपका होस्टिंग काफी है।
तो आप चाहेंगे तो बिना होस्टिंग के भी website बन जाएगी, कोई दिक्कत की बात नहीं है। लेकिन आप कुछ लोग कहते हैं कि भाई हम गाने का सॉन्ग का जो है website बनाना चाहते हैं, गाना अपलोड करेंगे या फिर वीडियोस के बहुत सारे वीडियोस उसमें डालेंगे, फोटोज डालेंगे, तो भाई ऐसे सिचुएशन में ना आपको होस्टिंग खरीदनी पड़ेगी, क्योंकि आपका फोटो भी हाई हाई एंड मेगापिक्सल का होगा और वीडियो भी हाई पिक्सल में जाएगी, तो उतना स्टोर करने का कैपेबिलिटी भी होना चाहिए, तो इसके लिए आपको वहां पर रखना पड़ेगा। तो I hope so आपको समझ में आ गया होगा और मेरे Subscriber को भी समझ में आ ही गया होगा। और दोस्तों ऐसा है ना कि किसी वजह से वीडियोस नहीं आ पा रही थी रेगुलर, और देखो क्या आएगी, अभी देखो मौसम भी बिगड़ा हुआ है, बारिश हो रही है हमारे यहाँ सोनभद्र में। दोपहर के दो बजे से गूगल बता रहा था कि दोपहर के दो बजे से रात को तीन बजे तक होगी बारिश, लेकिन दो बजे से तो नहीं, लेकिन तीन चार बजे के करीब बारिश शुरू हो गई है हमारे यहाँ, और हो ही रही है, लगातार हो रही है, अच्छी खासी हो रही है बारिश। और अब देखो रात को दो बजे तक तो फिर बारिश होगी, तब तो कुछ नहीं होने वाला, बैठे हुए हैं और डिनर वगैरह हो रहा है, बस बनने वाला है, खाने जा रहे हैं डिनर। और व्लॉग क्या बताएं, बस व्लॉग यहीं पे एंड करेंगे और कुछ खास है नहीं। आ, लेकिन हाँ, अगर आपको website बनाना है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, वहां पे जाकर के website बनवा सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है। और पेमेंट, हाँ पेमेंट वेमेंट की बात होती है तो भाई जो भी हमने ऑनलाइन सर्विस स्टार्ट करी है उन सभी ऑनलाइन सर्विसेज में प्री पेमेंट ही होता है भाई, पोस्ट पेमेंट का काम नहीं होता है। प्री पेमेंट होगा लेकिन काम होगा तो बढ़िया होगा, ठीक है। और जो एकदम नहीं जानता website चलाना क्या होता है, कैसे होता है, सब कुछ सब कुछ आपको website बना करके और आपको एकदम कैरी कर दिया जाएगा कि आप अच्छे से उसे चला सकते हैं। समझा दूंगा आपको, एक अलग से मैं बता तो रहा हूं, अलग से मैंने एक वीडियो बना रखी है, वो वीडियो केवल वही देखता है जो कि बना चुका होता है, जिनकी website मैं बना देता हूं वही लोग वो वीडियो देख सकते हैं। तो वो लोग देखते हैं भाई कि नहीं भाई कैसे कैसे ऑपरेट करना है, और वो इजिली ऑपरेट कर लेते हैं। बाकी सारा शुरू से अंत तक का काम हम करके दे देते हैं। तो I hope so आपको समझ में आ गया होगा वीडियो। और website में भाई अब आप Subscriber का क्वेश्चन क्लियर हो गया होगा कि भाई क्यों अर्निंग website का रेट जो है महंगा होता है, क्योंकि उसमें हमारी मेहनत बहुत ज्यादा लग जाती है, उसे रैंक कराने में मेहनत बहुत लग जाती है। इतना रैंक करा दिया जाता है कि आपका जो website है वो तीसरे चौथे नंबर पर रैंक हो जाता है। अब आपकी मेहनत डिपेंड करती है कि आप उसे कितने अच्छे से रैंक कराते हो और कितना उससे कमा लेते हो। हम आपको एक गेटवे बना करके दे देते हैं कि लो भाई अर्न करो अब आप, ठीक है। तो एंड करें वीडियो से वीडियो को। और हाँ, एक और चीज, कुछ लोग कहते हैं कि एक और Subscriber था, उन्होंने कहा था कि भाई क्या आप गूगल एडसेंस से website रैंक करा करके दोगे? तो देखो दोस्तों, डिपेंड करता है किस तरह की आपकी website है। अगर website बहुत ज्यादा ट्रेंड के हिसाब से चल रही है तब तो हम गूगल एडसेंस के साथ आपका लिंक करा ही देंगे, website लिंक करा करके आपको देंगे, हैंड ओवर करेंगे। और अगर आपका जो टॉपिक है वो बहुत ज़्यादा ट्रेंडी नहीं है, नॉर्मल है, तो फिर ऐसे में भाई रैंक कराना थोड़ा मुश्किल हो जाता है और गूगल एडसेंस से अप्रूव लेना मुश्किल हो जाता है। लेकिन हाँ, आपको आइडिया बता दिया जाएगा कि कैसे होगा। और जब आपका website कैपेबल हो जाएगा, आप हमारे साथ जुड़े रहिएगा, जब आपका website कैपेबल हो जाएगा, जब हमें पता लग जाएगा कि नहीं आपकी website अब कैपेबल हो गई है, तो गूगल एडसेंस से हम फ्री में लिंक करके आपको दे सकते हैं, ऐसा हम कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों। और अगर ट्रेंडी है तो पंद्रह दिन के अंदर अंदर हम आपको गूगल एडसेंस से अप्रूव करके देंगे और आप अर्निंग शुरू कर देंगे पंद्रह से सोलहवें दिन में। आप समझ गए ना? तो बस यहीं एंड करते हैं। और ब्लॉग में कुछ खास है नहीं दोस्तों, और बारिश हो ही रही है, बता ही रहा हूँ। बस घर में डिनर करना है, सोना है, यही करना है। और फिर कल अब अब जो है रेगुलर बेसिस पे ब्लॉग बनाएंगे भाई। बहुत हो गया ये सब, बहुत ज़्यादा गैप ले ले रहे हैं, अच्छी बात नहीं है। और हाँ, एक और चीज़, एक भाई हमारे और एक Subscriber हैं, उनका भाई बहुत अच्छा एक टॉपिक है, बहुत उन्होंने अच्छी पहल की है, उनकी वीडियो रह गई है बनानी। आ, उनका काम था, उनका वीडियो बनाना था कि भाई स्वर्ण जयंती एक्सप्रेस जो रेणुकूट से बिलोंग करता है वो स्वर्ण जयंती एक्सप्रेस को जानता होगा, उसी स्वर्ण जयंती एक्सप्रेस पर एक मेरे को बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो बनानी है। पर उस Subscriber से कहूंगा भाई थोड़ा सा सब्र रखिए, देखिए कुछ प्रॉब्लम की वजह से वीडियोस नहीं बन पा रही हैं। और मैं जो वीडियो बनाने का आप सोच रहे होगे कि घर बैठे बैठे यूं ऐसे ही बना दूं, तो नहीं भाई, मैं वैसा नहीं सोच रहा हूँ भाई। रेलवे का है काम तो रेलवे स्टेशन पे ही जाकर के बने तो ज्यादा अच्छा लगेगा। और आपको पता है मैं इंडोर से ज्यादा आउटडोर पर वीडियो शूट करना ज्यादा पसंद करता हूँ, मतलब घर में ज्यादा वीडियो शूट करने का मन नहीं करता मेरे को, बाहर ही ज्यादा करने का मन करता है। तो रेलवे स्टेशन चलेंगे, वहीं पर अच्छे से बनाएंगे आपकी वीडियो। और आपकी क्या, ये सबके लिए वीडियो होगी क्योंकि आपका, आपकी पहल बहुत अच्छी है। आ, आप समझ गए होंगे जो Subscriber हैं कि भाई कि, किस बात पे मैं कह रहा हूँ। तो बस एंड करते हैं, पेशेंस रखिए, बने रहिए हमारे साथ और हर सभी लोग की बात सुनी जाएगी, कोई दिक्कत की बात नहीं है। और बहुत सारी ऑनलाइन सर्विस चल रही है, जो रेणुकूट से बिलोंग करता है रेणुकूट के लिए स्पेशल सर्विसेज अलग से है। बस एंड करते हैं। Thanks for watching this video. जय हिंद, नमस्कार।